इस BDSwiss introductory web trader tutorial में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बताएँगे कि आप पहले ट्रेड के लिए BDSwiss वेब ट्रेडर प्लेटफॉर्म का प्रयोग कैसे कर सकते हैं। स्टेप एक, ट्रेड करने के लिए पहले आप कोट्स विंडो से वह एसेट चुनें जिसमें आप ट्रेड करना चाहते हैं। जिन एसेट क्लासेस में ट्रेड किया जा सकता है, उन सभी का वर्तमान मूल्य आप यहाँ देखेंगे। BDSwiss में आप यूरो यूएसडी जैसे करेंसी, ऑयल जैसी वस्तुएँ, एप्पल जैसे शेयर अथवा एस एन पी 500 जैसे सूचकांक ट्रेड कर सकते हैं। तुरंत सर्च के लिए सर्च टैब में अपनी पसंदीदा एसेट टाइप करें अथवा ड्रॉप डाउन पर क्लिक करें, एसेट की श्रेणी चुनें। मान लें कि हम यूरो यूएसडी पेयर का ट्रेड करना चाहते हैं। यूरो यूएसडी के चार्ट आइकन पर क्लिक कर एक समय सीमा चुनें। इस ट्यूटोरियल में हम एक मिनट की समय सीमा का प्रयोग करेंगे, जिसका मतलब है कि प्रत्येक कैंडलस्टिक प्राइस एक्शन का एक मिनट दर्शाएगी। BDSwiss बेहतर तरीके से भविष्य मूल्य दिशा निर्धारित करने में मदद करने के लिए 50 से अधिक इंडिकेशन मुहैया कराता है। सेटिंग के निशान पर क्लिक करें और स्टडीज चुनें। वह इंडिकेटर चुनें जिसे आप अपने चार्ट के लिए प्रयोग करना चाहते हैं। आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग को वैसा ही छोड़ सकते हैं अथवा अपनी पसंद अनुसार कस्टमाइज कर सकते हैं। क्रिएट स्टडी पर क्लिक करें और इंडिकेशन अपने आप आपके चार्ट पर उभर आएँगे। यदि आपको लगे कि एसेट का मूल्य ऊपर जाएगा तो बाय पर क्लिक करें। यदि आपको लगे कि एसेट का मूल्य नीचे जाएगा तो सेल पर क्लिक करें। स्टेप दो, आपके ऑर्डर की पुष्टि के लिए एक नई विंडो खुलेगी। अब आप अपना ट्रेड साइज बताने के लिए तैयार हैं और ट्रेड साइज लॉट्स में बताया जाता है। स्टैंडर्ड लॉट आपके ट्रेड के एसेट के आधार पर अलग-अलग होता है। एग्जाम्पल के तौर पर करेंसी में एक लॉट बेस करेंसी की सौ हजार इकाइयों के बराबर है। एक मिनी लॉट अथवा 0.1 लॉट किसी करेंसी का दस हजार दर्शाता है और माइक्रो लॉट अथवा 0.01 लॉट एक हजार इकाइयां दर्शाता है। BDSwiss में आप 0.01 लॉट जितना कम भी ट्रेड कर सकते हैं, जो पेयर की पहली करेंसी की एक हजार इकाइयों के बराबर है, जिसे बेस करेंसी भी कहा जाता है। सीमित फंड से बड़ी राशि में ट्रेड करने के लिए आप लेवरेज का प्रयोग कर सकते हैं। लेवरेज सेटिंग अकाउंट खोलने पर परिभाषित की जाती है और इसे उपयुक्तता जांच पास करने पर बदला जा सकता है। इस ट्यूटोरियल में हम यूरो यूएसडी पेयर में 0.1 लॉट का ट्रेड करेंगे। एक एग्जाम्पल लेते हैं।
हमारे अकाउंट बैलेंस में 200 यूरो हैं और हमारा डिफ़ॉल्ट अकाउंट लेवरेज एक पचास पर सेट है। इसका मतलब हुआ कि हम अपने लेवरेज का प्रयोग अपने अकाउंट बैलेंस में 50 गुना अधिक पोजीशन खोलने के लिए कर सकते हैं, क्योंकि 200 गुना 50 बराबर 10,000 यूरो है। बिल्कुल ठीक, आप 200 यूरो से 10,000 यूरो का ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। मगर ध्यान दें, लेवरेज से लाभ और हानि दोनों की संभावना बढ़ती है। अर्थात यदि ट्रेड आपके विपरीत जाता है और आप उच्च लेवरेज का इस्तेमाल करते हैं तो आपको अधिक हानि होगी। यदि आपका अकाउंट लेवरेज एक चार सौ पर सेट है तो आप अपने अकाउंट बैलेंस से 400 गुना अधिक ट्रेड कर सकते हैं। अर्थात आप अस्सी हज़ार तक की पोजीशन ओपन कर सकते हैं, क्योंकि 200 गुना 400 अस्सी हज़ार होता है, जो 0.8 लॉट के बराबर है। कृपया ध्यान दें, आपके अधिक लेवरेज प्रयोग पर आपका संभावित लाभ अथवा हानि मार्जिन भी अधिक हो जाता है। यह है लेवरेज की ताकत। याद रखने की सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपका अधिकतम ट्रेड आकार हमेशा आपके अकाउंट में मौजूद बैलेंस द्वारा अथवा ट्रेडिंग की भाषा में उपलब्ध इक्विटी और लेवरेज से परिभाषित होता है। आइए अपना पहला ट्रेड करें। स्टेप तीन, बाय पर क्लिक करें और ऑर्डर की पुष्टि करें। निष्पादित किया गया ऑर्डर पोजीशन तैयार करता है, जिसका परिणाम औसत मूल्य और अन्य मापदंड इन पोजीशन विंडो में मॉनिटर किए जा सकते हैं। यदि मूल्य आपके अनुमान की दिशा में जाता है तो आपको लाभ होगा। यदि मूल्य विपरीत दिशा में जाता है तो आपको हानि होगी। जब तक आपके बैलेंस में पर्याप्त इक्विटी उपलब्ध रहेगी तब तक पोजीशन खुली रहेगी। लाभ और हानि तब मिलते हैं जब पोजीशन बंद होती है। आप क्रॉस पर क्लिक करके और ऑर्डर विंडो में क्लोज चुनकर किसी भी समय अपनी पोजीशन क्लोज कर सकते हैं। और इसी के साथ BDSwiss वेब ट्रेडर प्लेटफॉर्म पर ट्रेड करने का आज का ट्यूटोरियल संपन्न होता है। देखने के लिए धन्यवाद।